जोहार साथियो मैं आशिस बिरुली आप सभी को इस नए वीडियो में स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि साल के पत्तों से बनी कटोरी में ओमलेट कैसे बनाई जाती है तो चलिए सबसे पहले हम लोग कटोरी बनाते हैं उसके बाद आगे की प्रक्रिया देखते हैं तो इस वक्त मेरी बुवा मेरे साथ है जो की साल के पत्तों से कटोरी बनाईगी आप देख सकते हैं कि तीन लेयर बन रही है तीन लेयर इसलिए ताकी हम लोग जब इसे आगी में डालेंगे तो ये पत्ते जल के ख़तमना हो जाए तो एक लेयर अगर जल जाएगी तो दूसरी लेयर बची हुई है तो इसलिए मोटी लेयर की ज़रूरत है कर दो कर दो को आपकती है तो देखिए यहां चार कटोरी बनके तयार हो गई है एक दो तीन और चार तो आप यहां देख सकते हैं कि जमीन भिंगी हुई है बारिश के कारण तो अभी हम लोग एक अगर हम लोग ऐसे ही डारेक्ट अगर आग जलाएंगे तो यह आग जल्दी नहीं पकड़ेगी इसलिए हमारे पास है धान की जो छिलके की जो पाउडर है हम लोग जब धान पिस तो आप देख सकते हैं कि आग जल गई है तो अभी हम लोग तब तक वेट करेंगे जब तक यह आगी जल करके यह अंगारे में बदल ना जाए हमारे पास छे अंडे हैं हम लोग दो-दो मिला करके ओमलेट तयार करेंगे और हमें तीन कटोरों का ज़रूरत है तो चलिए सबसे पहले हम लोग को असरसो की तेल की ज़रूरत है और हमारे पास इधर नमक भी है क्वाचल टूओ है नहला हमारे खास सक्टवपपपपपपपपब लिए तेल का रही ज़रूरत है क्वाचल विएस कि अच्वाचल क्वाचल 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 और अभी हम लोग थोड़ा सा नमक डालें यह इसमें स्वादन उसार थोड़ी सी मिर्च अब इसा अच्छी तरह से मिलानी होगी झा हुआर पिलानी होगी मिल, घ्र nella बाए थोड़ी वह पiczता तरहस्या जया हम प्या हुआर्ण से प्लीघ करें झाहिए ज unknown हुआर्ण काभ़ा साओक पिला करें यहुआ के जिम करें लंक टो मावा झालने काफ रिंद नह शर रैं काशना म किलाओह तो आप देख सकते हैं इसकी जो हम लोग जो एक लेयर बना है तीन लेयर बना है लेयर सब थोड़ी थोड़ी जल के खतम हो रही है और इसमें यह है कि आप इसको पल्टी नहीं कर सकते हैं हुआ है।चा को कर दोड़ करें बंड़न वोड़न वोड़न रु़ बंड़न टू़न खर चल्स होड़न बंड़ में बंड़न तो आप देख सकते हैं अभी हम लोग इसे पल्टी कर दिया है और थोड़ा देर ऐसा ही रखा जाएगा तो पांच मिनट हो गई है और अभी हम लोग इसे निखा लेंगे कर दग तो प Happiness युओे चाबस कर दोड़ा ज on निया सह झाफ मिन दिए और रहा हैं है तोंगड्ड़ कर दोड़ा ध nos तोंग़ंगा झाबसन आँ को झाःाफन अठल रड़ा पांई। स स्कार आपक दो송 गऴ। प्राइज सबू हो पैसे ही चुछी है तो आपने देखा कि ये ट्रेडिशनल मेथट में जिस तरह तयार हुई है इसमें बहुत टाइम लगी बहुत मेहनत लगी लेकिन इतनी मेहनत वर्थ है क्योंकि इसकी जो टेस्ट है नॉर्मल तावा में जब हम लोग बनाते हैं उससे एकदम बिल्कुल अलग है तो अगर अलग टेस्ट आपको चकनी है तो इतनी मेहनत तो बनती ही है हमारे पुर्वज इस तरह पकाते थे ओमलेट और वही मेथड में आज हम लोग पका है वही स्टाइब नहीं यह बहुत ही लाज़वाग है इसकी जो टेस्ट है बहुत ही अलग है बहुत ही अलग है आपने ओमलेट बनाने का जो तरीका इस वीडियो में देखा हमारे पूर्वज पहले ऐसा ही बनाते थे और भी नए वीडियो देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें हमें कमेंट में बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो त तो प्लीज लाइक और शेर करना मत पूलिए आपसे मिलते हैं कुछ ऐसा ही नए वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को मेरा चुहार